इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि 20 दसंबर 2022 को डोडा के मकाम पर एक एक्सिडेंट होता है जिसमें बदरवा का एक शक्स मंजीत सिंग नामक और उसकी बीवी और 6 साल की बच्ची उस एक्सिडेंट में जो डोडा के मकाम पर यह हादसा पेश आता है तो उसमें पाये जाते हैं और जिनकी डेट बॉडी रिकवर नहीं होती है लेकिन आपको इस वक्त की बड़ी खबर यहीं बता दें कि वह तीनों लोग मंजीत सिंग उसकी बीवी और उसकी 6 साल की बच्ची हर्याना के पंचकुला में जिंदा पाये गये हैं इस वक्त की बड़ी खब कि किस तरह एक शक्स जो फ्रॉड है वह बचने के लिए कुछ फैनेंशल जो बेंकरफ्ट होता है उससे बचने के लिए इसी हरकतें करता है लेकिन आज असलियत में यह सब देखने को मिला जब एक 20 तारिक को दो 20 दसंबर 2022 को एक एकसिडेंट होता है जिसमें एक गाड़ी जिसमें यह अनुमा लगाए जाता है कि यह मंजीर सिंग्ग बदरवा का रहने वाला है उसकी फैमिली इसमें इन्वाल है उसकी फैमिली इस हादसे का शिकार होगी है जिसमें इनकी छे साल की बच्ची और बीवी भी है तो लोग इस पर काफी अफसूश जताते थे उस टा बताई जाती है कि इस मंजीत सिंग नाम एक जो शक्स से एक बड़ा फ्रॉड है जिन्दा पाया गया है सोर्सिस के हवाले से एक खबर आ रही है कि ये पंचकुला हर्याना में जिन्दा पाया गया हलांकि पुलीस की तरफ से कोई ऑफिशल इस वक्त पुष्टी नहीं की गई ये इस खबर की लेकिन सोर्सिस के हवाले से बताएं एक फोटो भी काफी वाइरल हो रहा है जो हर्याना से है पंचकुला हर्याना में तीनों लोग जिन्दा पाये गए हैं सोर्सिस के हवाले से ये बताया जा रहा है कि ये जो मंजीत सिंग नामा के एक बैंक्रप्ट आदम कराया जिसमें इसने खुद को एक प्रिजूम कराया कि ये ये अलॉंग इस फैमिली ये मर चुका है लोगों ने काफी इस फैर इजहरे अफसूस भी जता है लेकिन इस वाफ की बड़ी अपडेट हम आपको बताते हैं कि ये जो मंजीत सिंग नामक के शक्त से जो बदरवा कर जाता था उन सब में ये सब देखा जाता था कि किस तरह एक बंदा शडियंत रचता है इस सब चीजों से बचने के लिए लेकिन आज एक असलियत में हमें देखने को मिला और हमारे ही चिनाब विली से एक बड़ी खबर है कि एक इनसान जो मंजीत सिंग नामक के शक्त से ज इससे यह एडेंटिफाई हो और मोके पर से फरार हो गया जिससे लोगों ने यह एज्यूम किया कि यह बंदा इलांग इस फैमिली यह मोके पर ही इसकी डेथ होगी और ऐसा देखने को मिलता है जितने भी शड़क हासा हमारे चनाब वेली में होते हैं दरिया चनाब में जो सरी और्मिजेशन ने वहां पर जो लोकल ने सोशल और्मिजेशन ने वहां पर जो सर्च ऑपरेशन चलाया तो उनमें इनकी डेड़ बॉडी रिकावर नहीं ही जब पुलीस ने इस मामले की तहकीकात की तो इस तहकीकात में पाया गया जो यह मन्जीत सिंथा यह एक होता है कि यह इनसान यह शक्स पंचकुला हर्याना में है और मुबायल की वज़ा से ट्रेस हुआ है इसने यह साड़ा शर्यंत्र अपने आपको इस सब बैंकरफ्सी से बचाने के लिए किया था यह बंदा बैंकरफ्ट हो चुका था इसके खिलाफ रिकावरी सूट्स भी क रहा है चनामे दक्यला और लोगों ने यह माना कि इस शक्स की इसकी फैमिली जो इसकी बीवी भी थी और इसकी छे साल की बच्ची थी इनकी डेथ हो चुकी लेकिन ऐसा सब कुछ नहीं है बलकि यह शक्स पंचकुला हर्याना में पाया गया है और जिन्दा है सब इस सब इ इसकी बड़ी ख़बर आपको बता दें कि यह जो मंजीत सिम नामक शक्स था जिसने अपनी ही गाड़ी का एक्सिडेंट बीज दसमब 2022 को कराया जिसमें अपने आपको इसने ऐसा एक प्लान रचाए जिससे यह साबित हो लेकिन यह जिन्दा है पंचकुला हर्याना में जि करेगी लेकिन सोचिज के हावाले से इस वत की बड़ी ख़बर यहीं कि जो बदर्वा का मंजीत से नामक एक शक्स था इसकी यह जिन्दा पाया गया है और लांग इस फैमिली यह पंचकुला हर्याना में जिन्दा पाया गया है